स्वागत है आप सभी का Competition Community में। आप लोग देख रहे हैं CG Vyapam में जो आपके सहायक संपरीक्षक का जो पेपर आया था, इसमें गणित यानी कि मैथ्स में आप जानते हैं कि 30 सवाल पूछे गए थे। मैं इन 30 क्वेश्चंस का आपको यहां पर आंसर्स बताऊंगा और साथ ही साथ इसका सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करवाऊंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है यहां पर 30% of A is equal to 15% of B दिया गया। साथ ही साथ कह रहा है कि सी बी जो है 20% है सी का, तो बताना क्या है कि ए सी का यदि एक्स प्रतिशत है तो आपको बताना है कि एक्स का मान क्या है। यानी कहीं ना कहीं अगर हमारे पास ए अनुपात सी है तो हम ये वैल्यू डिटरमाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, अगर यहां पर 30 है यहां पे 15 है, मतलब कहीं ना कहीं इसको काट के आप दो अनुपात एक लिख सकते हैं। तो ए का मान हो जाएगा एक और बी का अनुपात हो जाएगा दो, यानी ए अनुपात बी हमारे पास दिया हुआ था सवाल इस क्वेश्चन पेपर में कि ए एक है तो बी दो है। साथ ही साथ हमारे पास बी अनुपात सी भी दिया हुआ था, क्योंकि अगर ये 20% है तो 20% का मतलब एक बटा पांच होता है। कहने का मतलब बी यदि यानी सी यदि पांच है तो ए जो है बी जो है वो कहीं ना कहीं एक होगा। यहां से हम एक बार में ए अनुपात बी अनुपात सी निकाल सकते थे, और ए अनुपात बी अनुपात सी निकालने का मतलब एन का मिरर इमेज, यहां से पहले मल्टीप्लाई करोगे तो वन आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो बी अनुपात हो जाएगा कहीं ना कहीं टू, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं सी अनुपात हो जाएगा टेन। आपसे इससे समझ में आ गया कि ए अनुपात सी क्या है। ए अनुपात सी हो गया एक अनुपात दस। अब सवाल बहुत आसान हो गया है, आपको बस ये बताना था कि ए का एक्स प्रतिशत यदि सी है तो एक्स का मान क्या है। तो ए कितना है भाई, ए का वैल्यू वन है, एक्स परसेंट मतलब एक्स बटा सौ, सी का मान कितना है तो दस है। यहां पर बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दीजिए कि ए जो है सी का एक्स प्रतिशत है, तो मैंने सी के जगह दस डाल दिया और ए की जगह एक डाल दिया। यहां से जो एक्स आ रहा है वो कहीं ना कहीं दस आ रहा है, उत्तर जो है सवाल का दस सही है। ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही है। मैं यहां पर जो उत्तर बता रहा हूं वो मेरे पास यहां पर सेट सी है, हो सकता है आपके पास दूसरा सेट हो तो आगे पीछे हो सकते हैं क्वेश्चंस, लेकिन इस क्वेश्चन का जो उत्तर है वो कहीं ना कहीं ए ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, कहीं ना कहीं ये सवाल जो है ये गलत पूछा गया था, मैं आपको उत्तर सही बता देता हूं क्या है, लेकिन यहां पर ये सवाल जो है गलत पूछा गया है। देखिए, numerator of a fraction is increased by 140 percentage, यानी कि किसी अंश के जैसे किसी भिन्न के अंश को हम 140% से बढ़ाते हैं और साथ में उसके हर को 200% से बढ़ाते हैं तो परिणामी भिन्न जो है वो इतना प्राप्त होता है। मतलब कि अगर x बटा y ये कोई ओरिजिनल फ्रैक्शन है जिसका मान हमें ज्ञात करने को कहा गया, इसको यदि 140% से बढ़ाया जाए, मतलब कहीं ना कहीं ये जो फ्रैक्शन है ये बन जाएगा आपका 240%, ठीक है, जब बढ़ाया जाता है तो। और जब इसको 200% से बढ़ाया जाता है तो कहीं ना कहीं यहां पर ये 300% बन जाएगा। और इन दोनों को जब इक्वल करते हैं, मतलब बढ़ाने के बाद जो वैल्यू आया वो कहीं ना कहीं 14 is to कितने का हो गया, तो 14 अनुपात यहां पर 27 का हो गया। तो आपसे पूछ रहा था कि ओरिजिनल फ्रैक्शन क्या है, तो बताइए, सिंपल सा ही बात है। इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो कहीं ना कहीं ये छह से सिक्सटी से काटोगे तो यहाँ पर पांच, यहाँ पे चार आ रहा है, दो से काटने पर ये सात हो जाएगा, ये दो बन जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं x बटा y जो है ये पांच ऊपर जाएगा तो यहाँ पर 35 आएगा और नीचे यहाँ पे कहीं ना कहीं 54 आएगा। ये सही उत्तर है इस सवाल का, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ पर एग्जामिनर ने गलती से कुछ यहाँ पर मिस्टेक हो गया होगा और यहाँ पर जो सवाल है इसका उत्तर यही होगा, या फिर ऐसा बोल, बोलना चाहिए था कि डायरेक्टली 140 प्रतिशत अगर हम न्यूमरेटर का लें और डिनोमिनेटर को हम यहाँ पर इसका 200 प्रतिशत लें और इस तरीके से अगर सवाल को सॉल्व किया जाए तो कहीं ना कहीं ये उत्तर आ सकता है। लेकिन यहां पर गलती इसने बताई है कि इसको बढ़ाना है, बढ़ाने के बाद जो है वो 140 प्रतिशत नहीं होता, वो अब हो जाता है 240। तो या तो उसको ऐसा देना चाहिए था कि न्यूमरेटर को हमने 40 प्रतिशत बढ़ाया और डिनोमिनेटर को 100 प्रतिशत बढ़ाया, तब जाके ये उत्तर आ सकता था, क्योंकि उस वक्त डायरेक्टली यहां 140 और यहां पे 200 आएगा, जिस केस में यहां पर कहीं ना कहीं आपका उत्तर बीस बटे सत्ताईस हो सकता है। अदरवाइज ये सवाल जो है कहीं ना कहीं गलत है, आपके एग्जाम में पूछा हुआ। चलिए अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। यहां पर जो सवाल है, इस सवाल में हमें देना है a man bought a good goods worth six thousand rupees, यानी छह सौ, छह हजार का उसने कुछ व्यक्ति ने कुछ खरीदा, ठीक है। इसमें से आधी को उसने दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा और शेष को कितने प्रतिशत लाभ पे भेजना चाहिए ताकि पूरे में इसको पच्चीस प्रतिशत हो। तो ये कहीं ना कहीं एलिगेशन का सवाल है। देखिए यहां पर छह हजार जो है इसमें से आधे को उसने क्या किया तो दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा, मतलब दस परसेंट प्रॉफिट आया। ओवरऑल जो इसको चाहिए वो कितना चाहिए तो पच्चीस परसेंटेज का प्रॉफिट चाहिए। मतलब कहीं ना कहीं अगर पच्चीस प्रतिशत का लाभ चाहिए आधे को, यानी पूरे में, यानी दो हिस्से में, जिसमें से आधा हिस्सा में इतना किया जो कि पंद्रह परसेंट कम है, तो बचे हुए आधे हिस्से में वापस यही होना चाहिए कि जो डिफरेंस है पंद्रह कम हुआ तो वहां पंद्रह ज्यादा, यानी चालीस प्रतिशत इसका उत्तर हो जाएगा। डी जो है सवाल का सही उत्तर है। अगर पूरा सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से होगा, दस यहाँ पच्चीस, कहीं ना कहीं डिफरेंस पंद्रह आया और एलिगेशन लगाओगे तो एक अनुपात एक होगा। तो अगर ये एक पंद्रह है तो यहाँ का एक भी पंद्रह होगा कहीं ना कहीं, और जो एलिगेशन में बीच का वैल्यू होता है वो एक से बड़ा तो दूसरे से छोटा होता है। तो अगर यहाँ पर पंद्रह है, ये छोटा है, तो यहाँ पर पंद्रह फिर से जोड़ना होगा, ये चालीस प्रतिशत इसका उत्तर होगा कि बचे हुए आधे में इसको चालीस प्रतिशत कमाना होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये 54 नंबर का, इसका सॉल्यूशन देखते हैं क्या है। यहां पे दिया हुआ है which of the following number is completely divisible by 99। तो निन्यानबे से पूरी तरह से विभाजित होने वाला कौन सी संख्या है ये हमें बतानी है। तो निन्यानवे से विभाजित होने का मतलब क्या है, निन्यानवे का जो है प्राइम फैक्टराइजेशन यदि हमें करें तो निन्यानवे बनता है नौ गुणे ग्यारह से। मतलब सवाल में ऐसा नंबर निकालना है जो नौ से भी पूरी तरह से कटे और ग्यारह से भी पूरी तरह से कटे। इसके लिए आपको नौ और ग्यारह दोनों का विभाज्यता का नियम पता होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहली बात, अगर मैं नौ की बात करूं तो कहीं ना कहीं ये संख्या नौ से तो कट रही है पूरी तरह से, क्योंकि नौ कट जाएगा, चार छह दस होता है और आठ जोड़ने पर कहीं ना कहीं ये कट रहा है। तो देखिए ग्यारह से भी कट रहा है क्या, देखते हैं। ग्यारह से कटने का मतलब वैकल्पिक स्थानों पर चार, छह और आठ आया, मतलब कहीं ना कहीं चार प्लस छह प्लस आठ करने पर अट्ठारह बन रहा है। माइनस का यहाँ पर वैकल्पिक स्थानों पर नौ आ रहा है, यानी कि नौ आया, यानी कि ये ग्यारह से नहीं कट रहा है, मतलब संख्या निन्यानवे से नहीं कट सकती। दूसरे संख्या की यदि हम बात करें तो चार और पांच जो कहीं कहीं ना कहीं आपका नौ बन गया, बचा हुआ था एक, एक, चार और एक। मतलब देखिए ये कहीं ना कहीं फिर से आपका नौ से तो पूरी तरह से कट रहा है, मतलब संख्या नौ से विभाजित हो रही है। अब क्या संख्या ग्यारह से भी विभाजित हो रही है, इसको चेक कर लेते हैं। इसके लिए वैकल्पिक स्थानों पे जो संख्या है उसको एक बार लिखना होगा, एक चार चार, एक प्लस चार प्लस चार, जो कि कितना हो गया तो नौ हो गया, बचा हुआ है एक और यहां पर तीन और पांच, एक प्लस तीन प्लस पांच करने पर भी कहीं ना कहीं नौ ही आ रहा है, और एक बार इसको माइनस करेंगे तो कहीं ना कहीं शून्य आ रहा है। मतलब ये बी वाला जो नंबर है one one four three four five जो है कहीं ना कहीं पूरी तरह से निन्यानवे से कटेगा। अगर यहां पर ये कट गया तो बाकी नंबर्स को देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे। यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, अब हमें निकालना है which natural number is nearest to 2515 which is completely divisible by 65। तो पैंसठ से विभाजित होने वाला, पूर्णतः विभाजित होने वाला ऐसी संख्या निकालनी है जो कि दो पांच एक पांच से पूरी तरह से कटे। तो देखिए दो पांच एक पांच से पूरी तरह से काटने के लिए यहां 65 से आपको देखना होगा कि इसका शेष कितना बच रहा है। तो अगर मैं इसमें चार से इसको काटूं तो कहीं ना कहीं चार से कटेगा क्या नहीं कटेगा, तीन से इसको काटना पड़ेगा, 180 और 15 यानी 195 से पूरी तरह से कटेगा। यहां पर जो शेष बच रहा है ये चार छह हो जाएगा, यहां पर कहीं ना कहीं चार आएगा, 46, ठीक है, सॉरी 56 आ जाएगा, यहां से 56 आ जाएगा, ये हो गया 56, ठीक। इसके बाद यदि हम देखें तो कहीं ना कहीं यहां पे फिर से एक बार पांच आ जाएगा। अगर मैं इसे देखूं किससे कट रहा है तो आठ से लगभग लग रहा है, आठ से काटते हैं, नौ से शायद ऊपर चला जाएगा ये। आठ से काटने पर जो वैल्यू आएगा वो आएगा चालीस का, और 48 प्लस फोर, फोर करने पर 520 आ रहा है, ठीक है ना। माइनस करेंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर 45 आ रहा है, 45। मतलब देखिए यानी कि इस संख्या में 45 कम करने पर वैल्यू जो है वो पैंसठ से कट जाएगा। या आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि पैंसठ और बनाने के लिए इसमें 20 संख्या और आ जाए तो भी ये संख्या पूरी तरह से कटेगी। मतलब कि जो नियरेस्ट निकटतम संख्या होगी वो 2515 में यदि मैं 20 जोड़ दूं तो जो नंबर आता है 2535, ये नंबर जो है पूरी तरह से आपका विभाज्य है 65 से, तो यही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको निकालना था यहां पे कि पांच अंकों वाला सबसे बड़ी जो नंबर है वो जो कि परफेक्ट स्क्वायर है यानी पूर्ण वर्ग है, ऐसा संख्या निकालना है। तो पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या हम क्या जानते हैं, उससे हम शुरुआत करते हैं। पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो है वो है नौ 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 और नौ, यही है। इसका यदि हम वर्ग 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 मूल निकालने की कोशिश करें तो कैसे निकलता है, यहां पर दो दो वैल्यूज को हमें देखना होगा, यानी कि नाइन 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 और ये नाइन। तो तीन गुने तीन से करोगे तो यहाँ पे नाइन आएगा, माइनस करने पर शून्य आया, तीन प्लस तीन करोगे तो छह आएगा। अब दोनों इकट्ठा नीचे आते हैं नाइनटी नाइन, यानी ये 61 से जाएगा इकसठ बार, माइनस करने पर कहीं ना कहीं यहाँ पे आठ आ रहा है और यहाँ पे तीन आ रहा है। अगला नंबर जो है वो एक प्लस एक यानी 62 से इसे विभाजित करना होता है। अब ये निन्यानवे को डायरेक्टली मैं नीचे लेकर आऊं तो कहीं ना कहीं ये नंबर छह से कटेगा, यानी क्योंकि सिक्स से मल्टीप्लाई करने पर अगला नंबर ये इससे छोटा आएगा, यानी कि सिक्स थर्टी सिक्स हुआ, फिर बारह प्लस तीन करने पर पंद्रह आएगा, सिक्सटी सिक्स प्लस एक करने पर थर्टी सेवन आएगा, माइनस करने पर कहीं ना कहीं यहां पर आ रहा है तीन, नौ में से पांच गया तो बचा चार और यहां वन फोर्टी थ्री आया, मतलब वन फोर्टी थ्री एक्स्ट्रा है एक परफेक्ट स्क्वायर में से। तो अगर मैं यहां से nine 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 में से माइनस का वन फोर्टी थ्री करूं तो कहीं ना कहीं सिक्स, यहां पे पांच, यहां पे छह और यहां पे नाइन नाइन आएगा। तो नाइन नाइन, सॉरी ये एट हो जाएगा ना, सॉरी ये एट होगा, यहाँ पे eight nine nine eight five six जो है सवाल का सही उत्तर है, तो सी जो है इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, ऑफलाइन वाले क्लास में जितने बच्चों ने मेरा क्लास अटेंड किया मैंने ये टॉपिक वहां पे लिया था और ये इस तरह का क्वेश्चन भी मैंने वहां पे करवा के रखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में इसे जमाना है। डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपके पास यहाँ पे कुछ नंबर्स है जो कि मिश्रित भिन्न है। मिश्रित भिन्न में अगर मैं इसको देखूं तो सब में दो था, तो मैं दो को तो पहले हटा ही देता हूं सीधा सीधा, तो बाकी जो बचे हुए वैल्यूज है वो कहीं ना कहीं पैंतीस बटे सैंतीस कॉमा ये बारह बटे चौबीस को मैं आधा लिख सकता हूं बारह से काटकर, पंद्रह है और ये सत्ताईस है तो पंद्रह सत्ताईस को तीन से काटकर कहीं ना कहीं पांच बटे नौ लिख सकते हैं, और अगला लास्ट वाला वैल्यू जो है टू बाय सेवन है। अब देखिए जब भी आपको उचित भिन्न दिया हुआ है, उचित भिन्न यानी कि प्रॉपर फ्रैक्शंस जो कि एक से छोटे होते हैं, तो ऐसे भिन्नों में यदि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर यानी अंश हर में अंतर समान होता है तो जिसका बड़ा अंश होता है वो फ्रैक्शन भी बड़ा होता है। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं इसमें बीच में अंतर समान करूं। पहले तो हम देख लेते हैं कि इसमें अंतर चल रहा है तो कितने का चल रहा है। अगर दो और पांच की बात, सात की बात करूं तो पांच का अंतर, पांच नौ की बात करूं तो चार का अंतर, एक दो की बात करूं तो एक का अंतर, यहां पर पैंतीस और सैंतीस की बात करूं तो दो का अंतर। तो इस पांच वाले को थोड़ी देर के लिए होल्ड पे रखते हैं। पहले हम ये तीनों को देखते हैं कि इन तीनों को मैं चार के डिफरेंस पे ला सकता हूं। कैसे? इसको चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो कहीं ना कहीं फोर बाय एट बन जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस वाले फ्रैक्शन को मैं फोर बाय एट लिख सकता हूं, तो इसको मैंने लिख दिया फोर बाय एट। और ये वाला जो वैल्यू है, पहला वाला वैल्यू, इसको यदि मैं अगर दो से मल्टीप्लाई करूं तो इसका डिफरेंस भी आ, चार का आ जाएगा, मतलब इसको मैं सत्तर बटे सेवेंटी फोर लिख सकता हूं, इसमें भी दो का डिफरेंस, और इसमें तो पहले से दो का डिफरेंस है ही, मतलब कि कहीं ना कहीं फाइव बाय नाइन। अब मैंने कहा कि अगर ये प्रॉपर फ्रैक्शन से इसके न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में चार चार का डिफरेंस है, तो जिसका अंश बड़ा होगा भिन्न का, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो न्यूमरेटर भी बड़ा होगा, यानी सबसे बड़ा न्यूमरेटर वाला ये है, तो कहीं ना कहीं ये फ्रैक्शन सबसे बड़ा होगा इन सभी में, उसके बाद ये वाला आएगा, उसके बाद ये वाला आएगा, मतलब ये फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे ये, और ये थर्ड नंबर पे, ये घटते हुए क्रम में है। तो आपको देखना है कि कहां पे ऐसा आपको जमावट दिख रहा है, तो जो ऑप्शन है उसको एक बार फटाफट देखिए कहां आपको इस तरीके का फ्रैक्शंस देखने को मिले, ठीक है।
तो जहां पर ऐसा कोई अरेंजमेंट दिख रहा है वहीं से हम इसको शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहली बात, यहां 35 है और यहां पे आपका ये वाला वैल्यू और यहां पे ये वाला, इसमें दिख रहा है कहीं ना कहीं और इसमें भी दिख रहा है कहीं ना कहीं, लेकिन इसमें गलत है, ये भी गलत है, मतलब आप इन दोनों में फंस जाएंगे। अब कब किसमें किसमें कंपैरिजन है, एक तो ये टू बाय सेवन और ये वन बाय टू वाले में कंपैरिजन है, तो एक बार ये टू बाय सेवन और वन बाय टू वाले वैल्यू का कंपैरिजन कर लेते हैं। सात यहां पे आएगा तो चार यहां पे जाएगा, मतलब कहीं ना कहीं ये बड़ा है, वन बाय टू वाला बड़ा है। वन बाय टू किससे निकला था, तो बारह बटे चौबीस से, तो बारह बटे चौबीस वाला बड़ा होगा, ये और छोटा होगा, यानी बी जो है सबसे सही ऑप्शन है, क्योंकि कहीं ना कहीं टू बाय सेवन सबसे छोटा वैल्यू होगा। इसमें कंपैरिजन कैसे होता है, तो सात को यहां ले जाना पड़ता है, दो को यहां ले जाना पड़ता है, तो सात अगर चार से बड़ा है तो कहीं ना कहीं आधा भी इस फ्रैक्शन से बड़ा होगा। बी जो है सवाल का सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर यह है आपके लैडर फ्रैक्शन से, ठीक है, एसएससी के वीडियो में सिंप्लीफिकेशन में जब मैंने फ्रैक्शंस पढ़ाया है, ठीक है, सेकंड वीडियो में कहीं ना कहीं वहां पे मैंने लैडर फ्रैक्शन पढ़ाया है, सेम फॉर्मेट मैंने वहां पे कवर करके रखा हुआ है, जिन्होंने देखा है उनको जरूर फायदा हुआ होगा। चलिए अब यहां से इस सवाल को मैं बताता हूं कैसे करना है सॉल्व। वन प्लस लिखोगे, अगला वाला वन प्लस है तो टू आएगा यहां पे और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहां पर नेक्स्ट है थ्री प्लस फोर, अगेन यहां पे आपको मल्टीप्लाई करना होगा क्योंकि यहां वन बाय थ्री और लास्ट में one plus one by three. One plus one by three का वैल्यू फोर बाय थ्री होता है। ऊपर जाओगे तो कहीं ना कहीं ये डिवीजन में, तो मल्टीप्लाई में करोगे तो थ्री बाय फोर हो जाएगा, चार चार कट गया तो सिक्स आया, मतलब यहां पे मल्टीप्लाई सिक्स नहीं होगा, वन बाय सिक्स होगा जो कि वन बाय थ्री होता है। तो one plus one by three आ गया फिर से, तो ये फोर बाय थ्री आएगा। अगेन जब इससे ऊपर जाओगे तो रिवर्स करना पड़ता है तो थ्री बाय फोर आता है जो कि हो जाता है सेवन बाय फोर, ठीक है। सेम पैटर्न मैंने वहां पे डिटेल में आपको समझाया है एसएससी के वीडियोस में, फ्रैक्शंस सिंप्लीफिकेशन के सेकंड वीडियो में, जिन्होंने देखा है उनसे जरूर बना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर। यहां पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू है आपको स्क्वायर्स निकालने हैं, इसका स्क्वायर रूट निकालना है। तो देखिए देखते साथ समझ में आता है कि 47 का जो स्क्वायर है वो 25 में 3 कम होता है 22, और 3 का स्क्वायर होता है जो कि 09। ये नंबर देखते साथ आपको समझना होगा। बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक, जो पहला वीडियो है एसएससी के जहां पे मैंने बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक बताया, वहां पे मैंने ये बात बताई। तो अगर इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो कहीं ना कहीं 47 आएगा, लेकिन स्क्वायर रूट के अंदर यहां पर आप देखेंगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नंबर है, मतलब स्क्वायर रूट के बाहर जब आओगे तो कहीं ना कहीं यहां पर चार नंबर होंगे जो कि डेसिमल के आगे होंगे, मतलब उत्तर ये होगा, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर रूट के बाहर निकलने पर डेसिमल के अंदर जितने वैल्यू है उसके आधे वैल्यू बाहर आते हैं, तो यहां पर चार ही वैल्यू होंगे, zero point zero zero four seven. चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अगला वैल्यू है, ये आपके कुछ एल्जेब्रिक रिलेटेड जो है सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन है। अगेन ये भी मैंने कवर करवा के रखा है, जिन्होंने वीडियो देखा होगा सिंप्लीफिकेशन का अच्छे से देखा होगा वो जरूर ये सारे सॉल्व कर पाएंगे। आप देख पा रहे हैं ये कहीं ना कहीं A square minus B square के फॉर्म में, जिसका फॉर्मूला होता है A minus B into A plus B.
तो न्यूमरेटर में अगर 0.5 का होल स्क्वायर डिनोमिनेटर में है और यहाँ पे भी 0.4 स्क्वायर, यहाँ पे उसका डबल है, मतलब कहीं ना कहीं इसमें जब आप सॉल्व करोगे तो वैल्यू जो बचेगा ऊपर वो बचेगा 0.5 का स्क्वायर प्लस 0.4 का स्क्वायर, जो कि है 0.25 प्लस 0.16 और ओवरऑल आ जाएगा 0.41, यानी कि सी जो है सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर अगेन अलजेब्रा के ऊपर एक और सवाल। तो सिंप्लीफिकेशन का ही वीडियो यदि आप अच्छे से देख लें एसएससी का, जिसमें कि केवल दो वीडियो है, उसी से आपके चार पांच सवाल आ चुके हैं। ये जो है कहीं ना कहीं क्या है तो a cube minus b cube, a cube minus b cube का फॉर्मूला होता है a minus b into a square plus a b plus b square, correct. यहां से देखिए अगर यहां पर आप देख रहे हैं कि ए का काम कौन कर रहा है तो 0.023, बी का काम कौन कर रहा है तो 0.01, नीचे डिनोमिनेटर में देखेंगे तो ए स्क्वायर है, ए बी है प्लस में, साथ में साथ बी स्क्वायर भी है, मतलब कहीं ना कहीं जो वैल्यू है जो बचेगा ऊपर में वो केवल ए माइनस बी बचेगा। ए माइनस बी का मतलब 0.23 माइनस 0.01 जो कि हो जाएगा 0.22। तो अगेन ये पेन चलाने वाला क्वेश्चन नहीं है, मेंटली आप इस चीज को कैलकुलेट करके आंसर मार्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, यहां पे हो सकता है कि आपके क्वेश्चन पेपर में थोड़ा सा मिसप्रिंट हो, यहां पर ए इज टू बी दिया हुआ है, यहां पर एम इज टू एन दिया हुआ है। हो सकता है ये सवाल में actually M is to N होना चाहिए था, वन इज टू टू, तो ये छोटा सा एक मिस्टेक है, ठीक है, आयोग के द्वारा। तो मान लेते हैं कि अगर ये एम इज टू एन है, अगर आपको ये वैल्यू निकालना है तो कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट एम की जगह वन और एन की जगह टू कर टू डालना है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं फाइव प्लस फोर आएगा रेशियो में, फाइव माइनस फोर आएगा, मतलब कि नाइन इज टू वन जो है सवाल का सही उत्तर है, तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दिया हुआ है कुछ कंपाउंड इंटरेस्ट के सवाल। यहां पे दिया हुआ है कि principal that amounts to rupees one three two one at two years at five percent per annum compound interest in rupees is. तो हमें बताना है पांच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से वार्षिक गणना अगर की जाए तो इतने रुपए होने वाले मूलधन क्या होगी, निकालना है। तो सबसे पहली बात, पांच प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा बीस, मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट यानी कि मूलधन और मिश्र धन का जो अनुपात बन जाता है इस केस में वो हो जाता है बीस अनुपात इक्कीस। और क्योंकि यहां पर दो वर्ष है तो दो वर्ष का मतलब इसका स्क्वायर कर देना, स्क्वायर करने पर जो रेशियो बन रहा है वो बन रहा है चार सौ अनुपात फोर फोर्टी वन। और क्योंकि यहां पर धनराशि जो है वो इतनी हो गई है, मतलब कहीं ना कहीं ये आपको, आपको दिया हुआ जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं मिश्र धन है, मतलब 441 का वैल्यू जो दिया हुआ है वो 1323 दिया हुआ है। क्लियरली आप देख पा रहे हैं इसका तीन गुना हो रहा है, तो इसका भी तीन गुना करना होगा, यानी कि 1200 रुपया जो है ये आपका प्रिंसिपल हो जाएगा, यानी कि बी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसके बाद। यहां से अगला सवाल जो है इसमें आपके ऊपर जो क्वेश्चन दिए हुए हैं ये आपके again simple interest compound interest का सवाल है। यहां पर जो दिया हुआ है what is the difference between compound interest at rupees six thousand for one year and rupees two four percent per annum compounded yearly and half yearly. तो यहाँ पर अर्धवार्षिक तरीके से अगर आप चार प्रतिशत प्रति वर्ष के हिसाब से जब आप ब्याज दे रहे हैं तो अर्धवार्षिक तरीके से और वार्षिक तरीके से देने से छह हज़ार रुपए के मूलधन पर कितने प्रतिशत का अंतर आएगा आपको निकालना है। तो देखिए, जब हम वार्षिक तरीके से देते हैं तो एक साल में आपको चार प्रतिशत देना होता है, और जब अर्धवार्षिक तरीके से देते हैं तो छह महीने में आपको दो प्रतिशत और अगले छह महीने में आपको दो प्रतिशत इसके हिसाब से देना होता है। तो देखिए, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज से हम ये फॉर्मूला जानते हैं कि x plus y plus x y by hundred, ठीक है, ये होता है आपका सक्सेसिव परसेंटेज चेंज। तो, तो आप जब दो प्रतिशत के हिसाब से दो बार आप इंटरेस्ट देंगे तो ओवरऑल यहाँ से जो परसेंटेज देना होगा वो दो प्लस दो यानी कि चार प्रतिशत प्लस दो इंटू दो मतलब जीरो पॉइंट फोर और देना पड़ेगा, मतलब जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत। मतलब अगर देखा जाए तो पहले वाले केस में चार प्रतिशत देना पड़ रहा है, दूसरे वाले केस में जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंटेज। तो अगर हम डिफरेंस की बात करें, इन दोनों में जो डिफरेंस निकल के आया वो कहीं ना कहीं जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंटेज का है। इतना आपको डिफरेंस देना है किसका, तो प्रिंसिपल का, और प्रिंसिपल कितना है तो छह हजार रुपए है, मतलब इसका सिक्स थाउजेंड का आपको इतना वैल्यू निकालना है। तो दो जीरो यहाँ से कट जाएँगे, एक जीरो यहाँ पे आएगा तो four zero point four into six करना है, मतलब कि टू पॉइंट फोर रुपीज का डिफरेंट हो, डिफरेंस होगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको ये चारों वैल्यूज को आपको जमाना है बढ़ते हुए क्रम में, यानी कि आरोही क्रम में, इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको जमाना है। दो वैल्यूज आपकी नेगेटिव यानी ऋणात्मक है, दो वैल्यू आपके पॉजिटिव यानी कि धनात्मक है। तो हमेशा ऋणात्मक संख्या छोटी होती है, धनात्मक संख्या बड़ी होती है। तो चारों वैल्यूज में आप देखेंगे दो नेगेटिव वैल्यू पहले है, दो पॉजिटिव वैल्यू आगे है। तो इससे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, आगे बढ़ना पड़ेगा। यानी कि आपको यह समझना होगा कि इन दोनों में पहले छोटा कौन सा है। तो अगर इन दोनों की मैं बात करूं, इन दोनों नंबर्स में आपको यह समझना होगा कि ये ज्यादा छोटा है क्योंकि ये मैग्नीट्यूड में ज्यादा बड़ा है, मतलब minus of zero point zero zero seven सबसे छोटा वैल्यू है, इसके बाद minus of zero point zero zero five आएगा। तो आप यहाँ पर कुछ ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं, जैसे कि डी को और बी को, जिसमें कि 0.005 माइनस में जो है इसको ज्यादा छोटा दिया गया। इसके बाद बाकी दोनों वैल्यूज को यदि हम देखें तो आप यहाँ पर चौकन्ना आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर 0.004 दिया है, 0.003 दिया है। तो एक्चुअली ये नंबर ज्यादा बड़ा है, ये नंबर ज्यादा छोटा है, क्योंकि यहाँ चार डेसिमल के जीरो के बाद ही आपका एक वैल्यू है, मतलब ये वैल्यू थोड़ा सा बड़ा है। तो ये ए ऑप्शन जो है कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन सही होगा वो सी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद जो सवाल है आपको दिया हुआ है कि टू के घात x minus one plus two के घात x प्लस वन जो है ये कहीं ना कहीं तीन सौ बीस होता है। अब देखिए यहाँ पर आप इसको सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस आपको यह समझना है कि दो के घात जो आठ होता है ये होता है दो सौ छप्पन, दो के घात जो नौ होता है ये होता है पांच सौ बारह। अगर मैं यहाँ पर नौ डाल दूं तो कहीं ना कहीं वैल्यू इससे काफी बड़ा हो जाएगा। तो मैं कोशिश करता हूं कि दो के घात आठ जो कि दो सौ छप्पन होता है इसके हिसाब से सवाल को सॉल्व करने का। इसका मतलब ये जो है दो के घात अगर मैं इसको सात प्लस एक लिखूं, मतलब कहीं ना कहीं ये दो सौ छप्पन हो जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स।
और अगर मैंने x को सात माना है तो यहां पर सात माइनस वन होगा। सात माइनस वन का मतलब, अगर ये सात माइनस वन है इसका मतलब है कि दो के घात छह, दो के घात छह होने का मतलब है सिक्सटी फोर। क्या इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं तीन सौ बीस बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है, मतलब कि x का जो मान है वो कुछ और नहीं है बल्कि सात है। तो सी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है कैसे हम यहां पर सॉल्व कर रहे हैं? ठीक है, तो छोटी छोटी सी चीजें हैं, यहां पर पूरा सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आप सर्ड्स इंडाइसेस में दो के घात बारह तक याद रखें तो इजीली आप इसको हिट एंड ट्रायल से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं सिक्सटी सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन। यहां पर आपको निकालना है कि व्युत्क्रमों का योगफल, sum of two numbers is 42 and their HCF and LCM are 6 and 60, the sum of their reciprocals is. देखिए मान लेते हैं कि नंबर यदि ए है और बी है, नंबर क्या है ए और बी, तो हमें जब इसके व्युत्क्रम निकालने हैं तो one by A plus one by B निकालने को कहा गया। कहने का मतलब डिनोमिनेटर में ए बी और ऊपर में ए प्लस बी आएगा। ऊपर में ए प्लस बी आया तो योगफल तो दिया ही हुआ है ना बयालीस, मतलब ये तो 42 होगा। और आप में से कितने लोग ये जानते हैं कि जब भी दो संख्याओं का प्रोडक्ट निकालना है ए बी, ये एचसीएफ और एलसीएम के प्रोडक्ट के बराबर ही होता है। मतलब दो संख्याओं का जो ये होता है गुणनफल, वो उसके महत्तम समापवर्त्य लघुत्तम समापवर्त्य के गुणनफल के बराबर होता है। मतलब डायरेक्टली मैं यहां पर सिक्स इंटू सिक्सटी लिख सकता हूं, जो कि इसके महत्तम समापवर्त्य और लघुत्तम समापवर्त्य का गुणनफल है। छह से काटने पर यहां सात आ रहा है तो उत्तर हो जाएगा सात बटे साठ, मतलब कि इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है डी। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद यहां से सिक्सटी एट नंबर का सवाल आपके स्क्रीन पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, अगेन एचसीएफ एलसीएम के ऊपर सवाल है। दो नंबर है जिसका कि सम है 42, तो अगर मैं मान लूं a प्लस बी जो है ये कहीं ना कहीं 42 आना चाहिए, इसका जो एलसीएम है वो कहीं ना कहीं 208 है। तो एलसीएम अगर 208 है, ये बना तो कैसे बना, इसको अगर मैं प्राइम फैक्टराइजेशन करूं, यानी कि इसके अभाज्य गुणन खंडन में इसको तोड़ने की कोशिश करूं तो चार से अगर हटाऊंगा तो बचेगा 52। मतलब कि कहीं ना कहीं अगर इसमें भी 52 में और मैं आगे इसको गुणनखंडों को अलग करने की कोशिश करूं तो इसमें एक और चार छुपा हुआ है, तो मैं यहां पर 16 अलग कर लेता हूं, 16 गुणे तेरह यही आ रहा है। अब देखिए तेरह एक प्राइम नंबर है, अगर तेरह इसके गुणनखंडों में है कहीं ना कहीं तो ऑप्शन वही सही होगा जहां पे तेरह हो, और तेरह कहीं ना कहीं इसी ऑप्शन में यही उत्तर सही हो जाएगा, क्योंकि आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसका एलसीएम जो है वो 208 ही आ रहा है, और साथ में छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स प्लस सोलह करने पर 42 भी आ रहा है, तो डी जो है सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आ चुका है, यहां पे दिया है 25% ऑफ 25% ऑफ 200 जो है वो कहीं ना कहीं P के बराबर है, Q का जो 10% का 50% 200 के बराबर है, तो P माइनस Q क्या है। सिंपल प्रतिशत के ऊपर सवाल, आज सुबह मैंने प्रतिशत ही पढ़ा है, तो आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहां पर, यहां पे दिया 200 का 25% का 25%, 25% का मतलब एक चौथाई का एक चौथाई जो है 200 का, ये जो है P के बराबर है। चार से काटोगे तो 50 आएगा और एक बार चार से काटोगे तो साढ़े बारह आएगा, मतलब P क्या है तो साढ़े बारह है। Q की बात करते हैं तो Q क्या है 10%, यानी कि एक बटा दस का पचास प्रतिशत मतलब आधा किसका, तो यहां पर आ, फिर से 200 का, तो 20 से काटने पर यहां कहीं ना कहीं आपका दस आएगा, दस आएगा, ठीक है। तो Q का मान दस है, P का मान अगर साढ़े बारह, Q का मान अगर दस है, तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कहीं ना कहीं ढाई का है, टू पॉइंट फाइव का। तो आपको P और Q का डिफरेंस निकालना था, बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए तो अगला सवाल देखते हैं। ये वाला सवाल जो है थोड़ा सा कैलकुलेटिव आया था आपके एग्जाम में, आप चाहे तो इस सवाल को सेकेंड राउंड में आप कर सकते थे, लेकिन फिर भी आप इसमें सॉल्व तो कर पाएंगे। ये देखिए यहां पर क्या है, population increases in two countries at the rate of twenty percentage and three percentage per annum, ठीक है। यानी कि अब population of the present country जो है वो अभी पी और क्यू में सात लाख और दस लाख का है respectively. In how many years will the population of P be more than Q. यानी कि देखिए यहां कहीं ना कहीं दो देश है पी और क्यू, इसमें जो वृद्धि हो रही है वो क्रमशः बीस प्रतिशत और तीन प्रतिशत के हिसाब से वृद्धि हो रही है हर साल। यानी कि पी और क्यू की अगर वर्तमान जनसंख्या जो है कहीं ना कहीं सात लाख और दस लाख है, आपको देना है, बताना है कि पी की जनसंख्या क्यू की जनसंख्या से कितनी ज्यादा कब हो जाएगी, ज्यादा कब हो जाएगी, तीन वर्षों के बाद कि चार वर्षों के बाद कि पांच वर्षों के बाद, यह हमें निकालना है। तो देखिए यहां पी और क्यू की यदि मैं बात करूं तो पी में इनिशियली सात लाख लोग हैं, सात लाख लोग हैं, और क्यू की यदि मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं क्यू में दस लाख लोग हैं, ठीक है। तो दस लाख यहां पे हम लिख लेते हैं। पहले ईयर के एंड में जो है इसका अगर हम बीस परसेंट बढ़ाते हैं, ट्वेंटी परसेंट बढ़ाते हैं इसको, और इसमें केवल तीन परसेंट बढ़ाते हैं, क्योंकि हर साल यहां पर तीन तीन परसेंटेज, इसमें पहले वाले में बीस, दूसरे वाले में तीस बढ़ता है। तो बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब इसमें वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करना, वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करने का मतलब एक जीरो को मैं हटा देता हूं तो एक डेसिमल यहां से हट जाएगा, और बारह मल्टीप्लाई कर लेते हैं। बारह मल्टीप्लाई करने पर यहां पे कहीं ना कहीं जो वैल्यू आएगा वो आएगा आठ लाख फोर्टी थाउजेंड, एट लाख फोर्टी थाउजेंड बन जाएगा पहले साल के एंड में, जो कि आपके इसका वैल्यू होगा पहले वाले, मतलब पी के पॉपुलेशन इतनी हो जाएगी। इसको यदि मैं तीस परसेंट से बढ़ाऊं तो कहीं ना कहीं ये वन जीरो दस लाख तीस हजार हो जाएंगे, ठीक है ना, थ्री परसेंट से बढ़ाने के बाद। तो हर साल इसमें वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करना, यानी फिर से वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करना, यहां पे तीस परसेंट से फिर से बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं ये जो है अब तीन परसेंट मतलब थ्री जीरो नाइन के हिसाब से ये बढ़ेंगे, मतलब कि कहीं ना कहीं दस लाख साठ हजार नौ सौ जो है यहाँ का पॉपुलेशन हो जाएगा। और वन पॉइंट टू इसमें मल्टीप्लाई करने का मतलब एक डेसिमल तो इसको हटाने में जाएगा, तीन जीरो लग जाएंगे, और बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं फोर्टी एट आएगा, फिर आठ से मल्टीप्लाई करने पर नाइन्टी सिक्स और चार ऊपर है, मतलब कि सौ और आ जाएगा। इतना अभी पॉपुलेशन हो गया दो साल के बाद। तो बताइए दो साल के बाद भी ये पी नहीं बढ़ा। एक बार और इसमें वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करते हैं, इसमें वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई करने का मतलब एक डेसिमल हट जाएगा, इस जीरो को हटाना पड़ेगा, दो जीरोस है तो दो जीरोस, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा यहाँ पे कहीं ना कहीं, और नाइन्टी सिक्स के बाद यहाँ पर एक सौ बीस और आ जाएगा, मतलब एक लाख बीस हजार के आसपास यहाँ पॉपुलेशन हो गया। इसका तीन परसेंट और बढ़ाने का मतलब यहाँ पे तीन, यहाँ पे अट्ठारह और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन। जैसे इसको जोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं दस लाख, और यहां पर ज्यादा नहीं बढ़ रहा है, कहीं ना कहीं ट्वेंटी सेवन लास्ट में आएगा, यहां से सत्रह आएगा, ठीक है, ये दो बन जाएगा और ये नाइन बन जाएगा। मतलब अब यहां पर जो है पी में तीसरे साल के एंड में कहीं ना कहीं ज्यादा पॉपुलेशन है, तो तीन वर्षों के बाद जो है कहीं ना कहीं पी का पॉपुलेशन ज्यादा हो जाएगा। यही इस सवाल का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अब अगला सवाल देखते हैं यहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें थोड़ा सा ट्रिक छुपा हुआ था और कहीं ना कहीं इसको तुरंत आपके इसके बाद देने से आप कंफ्यूज भी हो जाते हैं। बर्थ रेट और जो डेथ रेट है वो दिया हुआ है फाइव परसेंट और थ्री परसेंट है। Present population of a country जो है वो five into ten to the power seven है। Then what will become the population after ten years. एक देश की जन्म की दर और मृत्यु की दर जो है वो पांच प्रतिशत तथा तीन प्रतिशत है। वर्तमान में उस व, उस देश की जो आबादी है वो कहीं ना कहीं पांच in five into ten to the power seven है, तो दस वर्ष के बाद इसकी आबादी क्या हो जाएगी ये बताना है। मतलब देखिए ये जो है ना बर्थ रेट डेथ रेट, ये सिंपल इंटरेस्ट की तरह काम करता है और ये जो कंपाउंड इंटरेस्ट की तरफ ये काम करता है जब पॉपुलेशन हर साल बढ़ रहा है। तो यहां पर ओवरऑल देखेंगे हम तो कहीं ना कहीं दो प्रतिशत के हिसाब से अगर देखा जाए तो ओवरऑल यहां पर बर्थ रेट पांच है, ये तीन है, मतलब हर साल दो परसेंट बढ़ेगा तो दस साल में आपका जो टोटल बढ़ेगा ट्वेंटी परसेंटेज बढ़ेगा। और ट्वेंटी परसेंटेज का मतलब आप लोग जानते हैं वन बाय फाइव, मतलब प्रारंभिक मूल्य यदि पांच है तो अंतिम मूल्य छह होगा। पांच का वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं इतना दिया हुआ है और छह का वैल्यू फिर कितना हो जाएगा, six multiplied by ten to the power seven, मतलब जो ए है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा सेवेंटी वन का। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपके स्क्रीन के ऊपर। इस तरह का सवाल मैंने रेशियो प्रोपोर्शन में आपको एसएससी में भी कराया है, ठीक है, और ऑफलाइन क्लास जो चल रही थी उसमें भी मैंने कराया था। तो जितने लोगों ने इसको अटेंड किया है सॉल्व किया होगा, पक्का इनसे ये बन गया होगा। यहां दिया हुआ है कि ए अनुपात बी प्लस सी जो है कहीं ना कहीं कितना है, तो वन इज टू टू है। सी अनुपात ए प्लस बी कहीं ना कहीं क्या है, तो ये इसका वैल्यू थ्री टू फोर है। तो देखिए कहीं भी जब आपको दो अलग अलग रेशियोज मिल जाए तो दोनों रेशियो से एक ही बात निकल के आनी चाहिए। यहां पर अगर आप दोनों में से देखें कि एक ही बात क्या मनवाया जाए, तो यहां पर ए अलग दिया था, बी प्लस सी समझ में नहीं आ रहा क्या इक्वल करें। यहां पे सी अलग दिया था, ए प्लस बी अलग दिया था। तो यदि मैं A plus B plus C का वैल्यू देखूं तो यहां पर A plus B plus C यानी तीनों को जोड़ने से यहां पे कहीं ना कहीं थ्री आ रहा है, और इसमें C plus A plus B करूं तो यहां पे कहीं ना कहीं सात आ रहा है, मतलब कि रेशियो इंबैलेंस्ड है। दोनों को बैलेंस करने के लिए मुझे पहले वाले में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सात से और दूसरे वाले में तीन से, तब जाके पहला वाला भी इक्कीस बनेगा, दूसरा वाला भी इक्कीस बनेगा। कहने का मतलब यह है कि पहला वाला जो रेशियो है, ये यहां पर वन जो लिखा था, इस वन में सात मल्टीप्लाई करूंगा तो सेवन आएगा। ये जो टू लिखा था, इस टू में यदि मैं सात मल्टीप्लाई करूंगा तो ये बन जाएगा फोर्टीन, ठीक है, बन गया ये ट्वेंटी वन, सात प्लस चौदह ट्वेंटी वन होता है। तीन से यदि मैं मल्टीप्लाई करूं पहले वाले के रेशियो में यहां पर तो ये नौ बन जाएगा। चार से यदि मैं मल्टीप्लाई करूं तीन को तो यहां पर कहीं ना कहीं बारह बन जाएगा। नौ प्लस बारह करने पर फिर से एक बार इक्कीस आ रहा है, तो दोनों के दोनों अब बैलेंस हो गए। अब यहां से हम A is to B is to C निकाल सकते हैं।
ए अनुपात बी अनुपात सी हुआ तो कितना हुआ बताइए। ए का वैल्यू है सात, सी का वैल्यू है यहां पे नौ, और टोटल जो वैल्यू था A plus B plus C वो था twenty one. A plus B plus C कितना था? 21 था, जिसमें से सात गया और नौ गया। सात प्लस नौ कितना होता है तो आपका जवाब होगा सोलह होता है। इक्कीस में से सोलह गया, क्योंकि टोटल 21 है, सोलह गया तो बचा पांच बी के लिए। बी के लिए कितना बचा? पांच बचा। अब सवाल में क्या निकालना था? बी अनुपात ए निकालना था, तो बताइए भाई बी कितना है? पांच, ए कितना है तो सात, फाइव रेशियो सेवन इस सवाल का सही उत्तर होगा। सी जो है सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ता हूं, आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आया होगा, रेशियो के बैलेंसिंग से सवाल था। अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है कि expense of A and B are in the ratio three to two, a sum of rupees three thousand is equally distributed among them. If A saves, saves rupees six hundred then B saves. A B के खर्च का अनुपात दिया था आपको तीन अनुपात दो। दूसरी बात क्या कर रहा है कि तीन हजार रुपए को उनके मध्य बराबर वितरित किया जाता है, यानी ए को जितना मिला उतना बी को मिला। और साथ में कह रहा है कि ए की बचत जो है वो कहीं ना कहीं छह सौ रुपया है, आपको बताना है बी का बचत क्या होगा। सिंपल सी बात है, एक बात आपको समझना होगा, इनकम प्लस इनकम जो होता है, यानी कोई भी व्यक्ति कुछ कमाता है तो इसमें से खर्च होगा और बाकी क्या होगा, बचेगा। ठीक है, खर्च बराबर क्या होता है तो जो यानी कि सॉरी आय बराबर क्या होती है, आय बराबर होती है, आय बराबर होती है कि हमने कितना खर्च किया, हमने कितना खर्च किया प्लस हमने जो बचत किया, यही होता है आय। तो देखिए यहां से अगर दो व्यक्ति की बात हो रही है ए और बी, ए की बात हो रही है बी के साथ, तो ए और बी को तीन हजार रुपए बराबर बराबर दिए गए। बराबर बराबर का मतलब इसको भी पंद्रह सौ रुपया दिया जाएगा और इसको भी पंद्रह सौ रुपया दिया जाएगा। अब क्योंकि ये इनमें से ए जो है वो छह सौ रुपया बचा रहा है, ए यदि छह सौ रुपया बचा रहा है इसका मतलब ए का जो खर्च होगा वो नौ सौ होगा, क्योंकि कोई व्यक्ति अगर कुछ कमाता है तो उसमें से कुछ बचाता है और बाकी खर्च होता है। तो ए ने कमाया, ए को पंद्रह सौ दिया गया, जिसमें से इतना बचा तो छह सौ, नौ सौ रुपया खर्च होगा। खर्च का अनुपात दिया है ए और बी का तीन अनुपात दो, खर्च का अनुपात दिया हुआ है तीन अनुपात दो। यदि, यदि यहां से आप समझिए कि तीन बराबर तीन सौ है, तीन बराबर तीन सौ है तो दो बराबर छह सौ होगा। मतलब कि अगर यहां पर तीन, तीन बराबर तीन सौ है, तीन सौ गुना हो रहा है तो दो बराबर छह सौ होगा। मतलब यहां से आपको समझ में आना चाहिए कि नौ सौ रुपए जो है इसने बचाया होगा। और आपको यही निकालना था कि बी की बचत क्या है, तो बी की बचत नौ सौ रुपया होगी। ठीक है, नौ सौ रुपया इस सवाल का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If a number is increased by three hundred it becomes one thirty percent of itself, then what is the number. यदि किसी संख्या को तीन सौ बढ़ाया जाता है तो संख्या एक सौ तीस प्रतिशत हो जाती है। बताइए क्या।
देखिए कोई भी संख्या जो है अपने आप में 100% होता है। जब किसी संख्या को बढ़ा रहे हैं मतलब हमने यहां पर 30% बढ़ाया होगा और कितने से बढ़ाया तो 300 बढ़ाया, क्योंकि जब आप किसी संख्या को 300 से बढ़ा रहे हैं तो वो अपना 130% बन रहा है। मतलब आप समझिए कि आपने जो संख्या को बढ़ाई होगी वो आपने कितने से बढ़ाया होगा तो 30% से बढ़ाया होगा। यदि 30% 300 है तो संख्या अपने आप की 100% होती है जो कि 1000 होगा, क्योंकि अगर यहां 10 गुने हो रहा है तो यहां भी 10 गुने होना चाहिए। तो डी जो सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यहां पे दिया हुआ है, Uh, person sells a pen drive for 500 rupees and makes a loss of 20 percentage. If he wants to make a 15% profit, then what is the selling price? एक व्यक्ति जो है 500 रुपए में पेन ड्राइव बेचता है तो उसे 20% की हानि होती है। अब बोल रहा है 15% का लाभ बनाने के लिए कीम, किस कीमत पर बेचना होगा। यदि कोई व्यक्ति, सबसे पहली बात, अगर 20% के हानि पर पेन ड्राइव को बेच रहा है मतलब उसने 80% दाम पर इसे बेचा होगा, और 80% दाम जो है कहीं ना कहीं दिया हुआ है 500 रुपया। जब उसे 15% प्रॉफिट कमाना है तो इस केस में इसका जो सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य होगा वो 115% होगा। तो 80 का मान इतना है तो 115 का मान कितना हो जाएगा, 500 डिवाइडेड बाय 80 मल्टीप्लाइड बाय 115। इतना ही करना था, यही हमारा उत्तर है। ठीक है, 5 से काटोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ 16 आएगा, इसको 5 से काटोगे तो कहीं ना कहीं 23 आएगा, 4 से काटूंगा तो कहीं ना कहीं यहां पर 25, ये 125 बन जाएगा। अब यहां पर कहीं ना कहीं 4 बच रहा है तो पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 0.75 आना चाहिए तो कहीं ना कहीं उत्तर यही होगा। चलिए एनीवेज इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 2300 आएगा 100 से मल्टीप्लाई करने पर, और कहीं ना कहीं 23 इंटू पच्चीस है तो 24 का स्क्वायर 576 माइनस वन फाइव होगा, प्लस करने पर 2875 बन रहा है। ये इन दोनों का प्रोडक्ट है, इन दोनों के प्रोडक्ट में आपको क्या करना था, 4 से विभाजित करना था। ठीक है, तो इसको एक बार 4 से विभाजित भी करना है, 4 से विभाजित करने पर 7, फिर यहां पर 75 आ रहा है तो 18.75, यही उत्तर है सी वाला। नन ऑफ दिस था इसलिए इसको पूरा देखना पड़ा, लेकिन अगर 0.75 है और यहां पर ऑड नंबर है तो केवल 4 वाला ही ऐसा ऑप्शन दे सकता है, 0 0 नहीं आ सकता क्योंकि पूरी तरह से 4 से नहीं कट रहा है ना, 1 5 आ सकता है। लेकिन नन ऑफ दिस था इसलिए पूरा सॉल्व करना पड़ा, नन ऑफ दिस नहीं था और कोई और वैल्यू रहता जो कि 75 के अलावा कुछ और वैल्यू है तो कहीं ना कहीं हम यहां पर इसको डी को भी एलिमिनेट कर सकते थे। चलिए आगे बढ़ते 76 नंबर का सवाल देखते हैं, 4 सवाल और बचे हुए हैं, 5 सवाल, चलिए 5-6 सवाल और बचे। देखिए यहां दिया हुआ है, a trader purchases a watch and a belt for 600. He sells by making a profit of 15% on the watch and 10% on the belt. Earns a profit of 72. Then what is the prices of belt and uh, prices of watch and belt respectively? देखिए यहां से निकालना क्या है, एक व्यापारी जो है 600 रुपया में, ठीक है, क्या खरीदता है तो एक घड़ी और एक बेल्ट खरीदता है।
घड़ी और बेल्ट खरीद रहा है, मतलब समझिए यहां पर 600 रुपए में इसने क्या क्या खरीदा, तो वॉच प्लस बेल्ट खरीदा। अब यहां से बोल रहा है कि he sells them by making 15% on watch, मतलब वॉच में उसे 15% का प्रॉफिट हो रहा है और बेल्ट में कहीं ना कहीं उसे 10% का प्रॉफिट हो रहा है। ओवरऑल जो इसको प्रॉफिट हुआ वो 72 का हुआ, 72 का, मतलब परसेंटेज वाइज देखा जाए तो इसको 72 डिवाइडेड बाय 600 मल्टीप्लाइड बाय 100, मतलब कि कहीं ना कहीं 12 परसेंटेज का प्रॉफिट हुआ। तो एलिगेशन से ये सवाल डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा। अगर मैं यहां एलिगेशन लगाऊं तो 12% बीच में आएगा। लेफ्ट हैंड साइड में आप लिखेंगे डिफरेंस 10 और 12 का मतलब 2, राइट हैंड साइड में आप लिखेंगे डिफरेंस 12 और 15 का मतलब कि 3, मतलब वॉच और बेल्ट का जो रेशियो है वो कहीं ना कहीं दो अनुपात तीन का दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है, वॉच और बेल्ट का प्राइस निकालना है, यानी घड़ी और बेल्ट का। तो घड़ी का दाम यदि देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये टोटल 5 है, अगर 5 बराबर इतना है तो एक बराबर 120 होगा, तो घड़ी का दाम 240 आ जाएगा। और कहीं ना कहीं इसमें भी अगर 120 से मल्टीप्लाई किया जाए तो ती-, 360 आ जाएगा बेल्ट का। तो 240 और 360, तो बी वाला उत्तर जो है ये सही है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ चौकन्ना रहना है क्योंकि यहाँ पे क्रमशः लगा हुआ है, पहले घड़ी आना चाहिए बाद में बेल्ट आना चाहिए। तो वॉच और बेल्ट का जो अनुपात है, क्योंकि वॉच को हमने 15% प्रॉफिट पर बेचा था और बेल्ट को 10% के प्रॉफिट पे, तो कहीं ना कहीं दो अनुपात तीन बन रहा है, तो ये 240 और ये 360 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, a sum becomes 2 times of itself in 5 years in simple interest, then how many years it will become 5 times of itself. अगर कोई धनराशि जो है 5 वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो 5 गुनी कितने समय में होगी, इसका सिंपल फॉर्मूला याद रखिए, N one minus one divided by N two minus one बराबर है T one by T two. केवल और केवल किसके लिए है, तो एसआई के लिए, क्योंकि सीआई में सेम क्वेश्चंस बनता है और सीआई का जो है कॉन्सेप्ट अलग होता है। कल जो वीडियो आएगा सुबह उसमें एसआई सीआई कवर होगा नेक्स्ट वीडियो में, तो वहां पे कहीं ना कहीं मैं इसके बारे में चर्चा करूंगा, आप देख लेना उस वीडियो को, ठीक है। दो टाइम, टू टाइम्स बनने का मतलब यहाँ पे 2 आएगा तो 1 आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर 2, क्योंकि n का वैल्यू यहाँ पे 2 है ना, इसलिए यहाँ पर 2 माइनस वन करोगे तो 1 आएगा। कब हुआ तो 5 वर्ष में हुआ, तो यहाँ 5 आ जाएगा, ठीक है। साथ में 5 टाइम्स कब होगा पूछ रहा है, तो n2 के जगह 5 डालूंगा तो 5 माइनस वन यहाँ पे 4 आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे t2 है, तो t2 का डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगा 4 इंटू फाइव, यानी 20 वर्षों में होगा, तो ये इसका सही उत्तर है, ठीक है, 20 वर्ष। चलिए आगे बढ़ता हूं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 78 नंबर का सवाल ये है, इसमें आपको निकालना था कि आर इसका एचसीएफ है किसका किसका, तो पी और क्यू का, तो आर का मान क्या है आपको बताना है, ठीक है। आर जो है पी और क्यू का महत्तम समापवर्त्य आर है, आपको बताना है आर क्या है, पी का मान और क्यू का मान दिया हुआ है। तो महत्तम समापवर्त्य मतलब दोनों में जो कॉमन है वही एक बार निकलता है। तो यहां से देखिए क्या कॉमन है, आप देखिए 3 यहां पर था तो 3 यहां पर भी है, मतलब आर में कहीं ना कहीं एक बार 3 आएगा। 7 अगर यहां पर है तो 7 यहां पर भी है, यानी आर में कहीं ना कहीं 7 एक बार आएगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 7 को, ठीक है।
इसके बाद अगर यहां पर तीन दो बार है, इससे कोई मतलब नहीं है, तीन एक बार था ऊपर में, पांच एक बार है तो पांच यहां से और पांच यहां से निकाल लेते हैं, ये पांच आ गया। साथ में यहां पे चार है, यहां पे दो है, तो दोनों में जो छोटा है वो दो है, तो दो यहां से एक बार निकल जाएगा। दो इंटू पांच होता है दस, तीन इंटू सात होता है इक्कीस, मतलब कुल मिला के दो सौ दस जो है इसका एचसीएफ है, महत्तम समापवर्त्य, डी ऑप्शन है। क्लियर है, समझ में आ गया इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो सवाल और बचा है। अगेन एक और एचसीएफ एलसीएम का सवाल, तो जितने लोगों ने एचसीएफ एलसीएम देखा है आप लोग से जरूर बना होगा, एसएससी में मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। चलिए यहां दिया हुआ है LCM of S and T is 70, HCF of S and T is 5, then S plus T is 45, then the numbers are. देखिए जब भी एचसीएफ जो है वो अगर पांच हो गया, ठीक है, महत्तम समापवर्त्य यदि पांच हो जाए तो संख्या को हम लिख सकते हैं पांच ए और पांच बी के रूप में। पहला पॉइंट, मतलब कि यहां से मैं मान सकता हूं कि एस बराबर इतना होगा और टी बराबर इतना हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद क्या करना होगा, इसके बाद हमें यह देखना होगा कि S plus T 45 था, मतलब पांच ए प्लस बी, तो A plus B को कॉमन निकालूंगा तो कितना आएगा, ये 45 के बराबर है, मतलब A plus B का जो मान है वो कहीं ना कहीं है 9। दूसरी बात क्या दी हुई है, दूसरी बात यह दी हुई है कि इसका एलसीएम 70 है। एलसीएम क्या होता है, जब एच ए और एच बी दो नंबर हो जाता है तो इसका एलसीएम हो जाता है H A B. H A B मतलब 5 और ए बी यहां पर जो है वो दो नंबर है जिसका कि को प्राइम होता है, यानी इन दोनों का एचसीएफ 1 होता है। ये 70 के बराबर है, मतलब कि ए बी का वैल्यू जो है वो 14 है। तो बताइए अगर ए बी का वैल्यू 14 है और ए प्लस बी बराबर 9 है तो देखते साथ समझ में आता है कि ए का वैल्यू 2 होना चाहिए और बी का वैल्यू 7 होना चाहिए, दूसरा कुछ वैल्यू संभव नहीं है। तो यहां से आप बता सकते हैं कि ए का वैल्यू क्या होगा, तो मतलब कि एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो टू इंटू टेन फाइव मतलब टेन हो जाएगा, और टी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो टी का वैल्यू जो है वो फाइव इंटू सेवन हो जाएगा, यानी थर्टी फाइव हो जाएगा। मतलब 35 और 10 वाला जो उत्तर है बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए एक आखिरी सवाल और है, इसको भी देख लेते हैं क्या है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, यहां पर आपको कंपैरिजन करना है तीन वैल्यूज में, यानी कि पी और क्यू में दो कम, जो कंपैरिजन है, सॉरी दो वैल्यूज नहीं, सॉरी तीन वैल्यूज नहीं, यानी कि दो वैल्यू में आपको कंपैरिजन करना है यहाँ पे। तो यहां पर दिया हुआ है पी या तो क्यू से बड़ा है या पी क्यू से छोटा है या पी क्यू के बराबर है और पी प्लस क्यू जो है 2.02 है। देखिए चौथा वाला तो विकल्प पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये तीनों में से कोई एक तो होगा ही होगा, या तो पी क्यू से छोटा होगा या बड़ा होगा या बराबर होगा, चौथा कोई विकल्प नहीं बन सकता। अब यहां से बताइए पी का मान क्या है, 0.02 परसेंटेज ऑफ 1 लाख, तो परसेंटेज से दो जीरोस कट जाएंगे इस तरीके से, बचा क्या, तो यहां पर दो डेसिमल बचे तो दो डेसिमल इसको हटाने में चले जाएंगे, मतलब पी का वैल्यू जो है वो है 20। क्लियर। क्यू का वैल्यू की बात करें तो दो परसेंट दस एक हजार का, दो परसेंट एक हजार का मतलब परसेंटेज जो है दो जीरोस को काट देंगे तो क्यू का वैल्यू भी कहीं ना कहीं 20 आ रहा है, तो कहीं ना कहीं क्या है, तो पी और क्यू इक्वल है, तो सी इस सवाल का उत्तर है आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम यहां पर इस वीडियो को रोकते हैं, क्योंकि इतने ही सवाल थे, 30 के 30 सवाल जो मैंने आपको यहां पर बता दिया है। ठीक है, और साथ ही साथ आपको समझना होगा कि ये जो पेपर मैंने आपके साथ डिस्कस किया, कुछ ऐसे ही सवाल आपको सीसैट में भी देखने को मिल सकते हैं।
बहुत सारे वीडियोस अभी आपके सीसैट के बचे हुए हैं, जो कि सुबह साढ़े नौ बजे मैं आपसे मिल रहा हूं यूट्यूब के माध्यम से, उसको आप पूरी तरह से देखें, कहीं ना कहीं आपका प्रिपरेशन बूस्ट होगा। साथ ही साथ अगर आप और भी कुछ ऐसे टॉपिक्स देखना चाहते हैं उसको एसएससी के वीडियोस के माध्यम से आप देखते रहिए, क्योंकि वहां से भी आपको बहुत हेल्प मिलेगा। आप चाहे कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि एसएससी का अगर कंप्लीट प्रिपरेशन करते हैं तो व्यापम वगैरह एग्जाम का आपका पूरा प्रिपरेशन पूरी तरह से क्लियर हो जाता है। चलिए, थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।